नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको एक छोटा सा वीडियो बना रहा हूँ। और जैसे कि आप सभी को पता है कि सर्दी स्टार्ट हो चुकी है और सर्दी के अंदर अक्सर हम देखते हैं कि हमारी त्वचा जो है खुश्क हो जाती है, एकदम रूखी रूखी हो जाती है और उंगली हम कहीं भी शरीर पर उंगली फेरते हैं तो उस उसके नीचे वाइट वाइट एकदम हो जाता है। तो उसका क्या इलाज कर सकते हैं हम? तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा हम फाइबर चीज़ें खाएँ, फ्रूट खूब खाएँ और सलाद लें। सलाद के अंदर भी, क्योंकि सर्दियों के अंदर सलाद भी सस्ती मिलती है और खूब गाजर है, पत्ता गोभी है, टमाटर है, खीरा है, बहुत सी जो है सस्ती सलाद मिलती है। और ये हम सलाद और फाइबर खाएंगे तो हमारी ये पानी की पूर्ति कर देगी, शरीर के अंदर पानी की कमी नहीं रहेगी। उसके बाद में मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हम जैसे गर्मियों के अंदर स्नान करने से पहले नारियल का तेल लगाते हैं त्वचा को सही रखने के लिए, इसी प्रकार सर्दी के अंदर भी हम त्वचा की रक्षा के लिए यदि हम नहाने से, स्नान करने से आधा घंटा पहले हम तिल्ली का तेल, सर्दियों के अंदर यदि तिल्ली का तेल की बढ़िया पूरे शरीर के अंदर अच्छी मालिश करते हैं तो इससे हमारे त्वचा के अंदर रूखापन ख़त्म हो जाता है। आधा घंटा पहले लगाकर पूरे शरीर पर अच्छी तरह से फिर हम स्नान कर लें, क्योंकि हम सर्दी के अंदर अक्सर हम देखते हैं कि गुनगुने पानी से या गर्म पानी से नहाते हैं, जिससे हमारी त्वचा की सारी चिकनाई जो है वो ख़त्म हो जाती है। और उस चिकनाई को बनाए रखने के लिए तिल्ली के तेल से बेहतर कोई भी चीज़ स्किन के लिए नहीं है, मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो इसलिए हम स्किन पर नहाने से पहले त्वचा पर इस वो तिल्ली का तेल लगाएंगे तो हमारी स्किन मुलायम रहेगी। और फिर भी थोड़ी किसी के प्रॉब्लम हो तो नहाने के बाद में एक बार थोड़ा सा तेल लेकर और फिर वापस पूरी स्किन पर लगा लेंगे तो हमारी त्वचा एकदम सॉफ्ट रहेगी। और खाने के अंदर भी सर्दी के अंदर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सर्दी के अंदर यदि हम तिल्ली का तेल खाएंगे तो इससे बढ़िया सर्दी के अंदर कोई चीज़ नहीं है, क्योंकि तिल्ली का तेल हमें सर्दी के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा खाना चाहिए, शरीर पर लगाना चाहिए। तो मैं आज ये छोटा सा एक आपके लिए वीडियो लाया था। अगर किसी ने लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें यदि अच्छी आपको बात लगी हो तो। ये धन्यवाद।